नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि संचकेल केडी टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है संचकेल केडी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और संचकेल केडी टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि संचकेल केडी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन व्यक्तियों के लिए संचकेल केडी टैबलेट को लेना जरूरी होता है और किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दातों और हड्यों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्यों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे-धीरे हड्डिया और दान्त कमजोर होने लग जाते हैं. हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है, कैल्शियम की कमी की वज़ा से दातों की जड़े कमजोर हो जाती है, और दान्त भंगुर होकर तूटने लगते हैं, और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दातों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकिट्स हो सकता है और 19 साल से अधिक उम्र के व्यक्ति हो जाती है जिसकी वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्यों और जोडों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है कैल्शियम के साथ विटामिन डी भी लेना जरूरी होता है शर शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज़ा से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है. अगर आप कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए अकेले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स ले रहे हैं, तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार हैं, क्योंकि विटामिन D के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोशन और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशाप के जरीए शरीर से बाहर निकल जाएंगे। इसलिए कैल्शियम और विटामिन D को एक साथ लेना जरूरी होता है। संचकेल केडी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। संचकेल केडी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। और किन व्यक्तियों को संचकेल केडी टैबलेट को लेने की जरूरत पढ़ सकती है। जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं और दूद्ध दही जैसे डेरी प्रोडक्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं। व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है। इसलिए ऐसे व्यक्तियों को संचकेल केडी टैबलेट को लेने की जरूरत पढ़ सकती है। महिलाओं में मेनोपोस के बाद इस्ट्रोजन हॉर्मोन का प्रोडक्शन कम हो जाता है। जिसकी वज़ा से महिलाओं में मेनोपोस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है। और ऑस्टियोपोरोसिस होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। इसलिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और ऑस्टियोपोरोसिस से बचने के लिए डॉक्टर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी संचकेल केडी टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं, तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है। इसके अलावा किड्नी फेलियर होने पर भी शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है। जिन व्यक्तियों को लैक्टोज इन्टॉलरंस की समस्या है, उन व्यक्तियों में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। Lactogen Tolerance की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है, जिसकी वज़ा से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है. अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्व, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती है, तो ये लक्षन Lactogen Tolerance के हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की संचकेल केडी टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है, संचकेल केडी टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है, संचकेल केडी टैबलेट को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं. आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर संचकेल केडी टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। संचकेल केडी टैबलेट की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं। इसलिए आपको संचकेल केडी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। संचकेल केडी टैबलेट को कितने समय तक लेना चाहिए। या उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकता है। इसलिए संचकेल केडी टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको इनका सेवन पर्याप मात्रा में करना चाहिए, एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है, अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रती दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बाट कर सुभा शाम पी लेता है, त इसलिए इनका सेवन आपको भर्पूर मात्रा में करना चाहिए, साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो संचकेल केडी टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है, और ज्यादा तर व्यक्तियों में संचकेल केडी टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट् तो इसकी वज़ह से बलड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा हो सकता है, जिसको हाइपरकैलसीमिया भी कहते हैं, शरीर में कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है, कुछ रिसर्च में यहाँ पाया गया है कि बलड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा होन दिल से संबन्धित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना संचकैल केड़ी टैबलेट को ज्यादा डोजमे या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि संचकेल केडी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। थाइरोईड की टैबलेट और संचकेल केडी टैबलेट को एक साथ नहीं लेना चाहिए। क्योंकि थाइरोइड की टैबलेट और संचकेल केडी टैबलेट को एक साथ लेने से थाइरोइड की टैबलेट का अवशोशन कम हो सकता है, जिसकी वजह से थाइरोइड की टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है. अगर आप thyroid की tablet को लेते हैं, तो आपको thyroid की tablet और संचकेल केडी tablet में 8 से लेकर 10 घंटे का gap रखना चाहिए। Kidney की कोई समस्या होने पर और kidney में पत्री होने पर संचकेल केडी tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। आपको संचकेल केडी टैबलेट को लेते समय आईरन के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए, क्योंकि कैल्शियम के साथ आईरन के सप्लिमेंट लेने से कैल्शियम शरीर में आईरन के अवशोशन को रोक सकता है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया, तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका संचकैल केडी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं झाल